Class 11th economics के लिए एक बहुत शानदार project law of variable proportion या फिर प्रोडक्शन फंक्शन पे ये प्रोजेक्ट आपको डिस्प्ले करा गया है। सबसे पहले इंडेक्स है आपके सामने, चैप्टर 1 आपको डिस्प्ले, बहुत ही शानदार, बहुत ही प्यारी तरीके से फाइल बनाई गई है दोस्तों। इंट्रोडक्शन में आपने बताया कि आप किस चीज़ पे फाइल बना रहे हैं। सबसे पहले डेफिनेशन हमने लिखी प्रोडक्शन की, उसके बाद हमने प्रोडक्शन की इक्वेशन दी है कि प्रोडक्शन की इक्वेशन क्या होती है और कौन सी इक्वेशन में क्या चीज़ क्या चीज़ को इंडिकेट करती है। फिर प्रोडक्शन के फैक्टर्स की बात करी गई है, जो कि हमारे पास दो तरह के होते हैं, फिक्स फैक्टर और दूसरे हमारे पास होते हैं वेरिएबल फैक्टर्स। दोनों की डेफिनेशन और दोनों की पिक्चर भी डिस्प्ले करी गई है ताकि ईजिली आइडेंटिफिकेशन और ईजिली रिमार्क मिल सके हमें टीचर से। चैप्टर 2 में हम बता रहे हैं प्रोडक्ट क्या होता है और प्रोडक्ट के डिफरेंट टाइप्स कौन-कौन से हैं और साथ में इनके फॉर्मूलाज को भी डिस्प्ले करेंगे हम इसके अंदर। फाइल बहुत ही नीट एंड क्लीन बनानी है हमें और यहाँ पे सबसे अच्छी बात है फाइल के एरिया को आप कैसे कवर कर सकते हैं, ये बहुत मैटर करता है। तो यहाँ पर ये फाइल जो आपको मिली है इसमें एरिया कवरेज बहुत प्यारी करी गई है, बहुत सोच समझ के average product, total product, marginal product को डिस्प्ले करा गया है। उनकी डेफिनेशन गूगल से भी ली गई है, ठीक है, इमेज को डिस्प्ले करा गया है, फॉर्मूलाज को you know yellow colour की चिट से डिस्प्ले करा गया है ताकि इफेक्टिवनेस फॉर्मूला की बढ़ जाए और अट्रैक्टिव लगे फॉर्मूला भी। चैप्टर 3 में हमने production function, short run, long run, assumption, जो भी हम आगे के टॉपिक लिखने वाले हैं वो सब हमने डिस्प्ले करेंगे। सबसे पहले प्रोडक्शन फंक्शन को डिस्प्ले करा गया है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, डेफिनेशन है प्रोडक्शन फंक्शन आपको पता है। फिर प्रोडक्शन फंक्शन के लॉ कौन-कौन से हैं, शॉर्ट पीरियड का लॉ है, लॉन्ग पीरियड का लॉ है, ठीक है। इसके बाद हमने शॉर्ट रन के बारे में बताया जिसको हम लॉ ऑफ रिटर्न के नाम से भी जानते हैं, उसके बारे में लिखा, आप लोग इसको आराम से नोट कर सकते हैं। फिर हमने अजम्पशंस करी इसकी कुछ, मार्शल जिन्होंने लॉ दिया था उसके बारे में लिखा हमने, रिटर्न टू फैक्टर के बारे में बताया जो कि लॉन्ग रन का लॉ है हमारा। फिर हमने शेड्यूल की एक्सप्लेनेशन भी दी, शेड्यूल को बताया, शेड्यूल बनाया, you know इफेक्टिवनेस शेड्यूल की बढ़ाई गई है, ग्राफ कर्व्स की इफेक्टिवनेस को बहुत बढ़ाया गया है, you know एक ये डिस्प्ले करके हमने इफेक्टिवनेस को डायग्राम अलग ही पेज पे बना के इफेक्टिवनेस बढ़ा दी। ऐसे ही हमने कांस्टेंट रिटर्न बनाया और उसकी इफेक्टिवनेस बढ़ाने के लिए हमने इसकी भी डिटेल को अलग से डिस्प्ले कराया, शेड्यूल बनाया, डायग्राम की एक्सप्लेनेशन भी नोट करी है हमने। उसके बाद हमने डिमिनिशिंग रिटर्न बनाया है इसके अंदर। तो class 11th की इस फाइल की इफेक्टिवनेस बहुत बढ़ाने की कोशिश करी गई है ताकि आप इसको अच्छे से समझ पाएँ और अच्छे से नोट डाउन भी कर पाएँ।
हर फिगर के एक्सप्लेनेशन को नोट करा गया है, बनाई गई है बाय हैंड ताकि इफेक्टिवनेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाए और सुंदर लगे। लॉ ऑफ वेरिएबल proportion जो कि बहुत मेन है इस चैप्टर के अंदर, उसके शेड्यूल को एक्सप्लेन करा गया है। आप अगर यहाँ पे बनाना चाहें इसको बना भी सकते हैं, बहुत अच्छा लगेगा। ये देखिए आपके सामने बनाया भी गया है यहाँ पर, कितना प्यारा इफेक्टिवनेस कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही है यहाँ पर इसकी, जो कि बहुत मैटर करती है। इसकी स्टेजेस को एक्सप्लेन करा गया है आपके सामने यहाँ पर। इसके जो तीन फेजेस हैं, इंक्रीजिंग, डिमिनिशिंग और नेगेटिव रिटर्न, उनको नोट डाउन करा है हमने। बाद में इनको अगर हम डिटेल में देना चाहें तो दे भी सकते हैं। इंक्रीजिंग रिटर्न क्या होता है उसकी डिटेल दी गई है। ऐसी ही सेम डिटेल हमने दी है डिमिनिशिंग रिटर्न की भी, और इसके बाद सेम कुछ इसी प्रकार की डिटेल हमें मिलेगी यहाँ पर नेगेटिव रिटर्न की भी। फाइनली लॉन्ग रन, उसका रिटर्न टू स्केल हमने नोट डाउन करा है। उसके फेजेस को भी हम एक्सप्लेन करने की कोशिश करना चाहें कर सकते हैं। बहुत ही आराम से easily file thirty to forty pages cover कर लेगी आपकी, और एक एवरेज फाइल इतने पेज की होनी चाहिए आपकी क्लास 11th के लिए। रिटर्न टू स्केल के तीन फेजेस हैं, इंक्रीजिंग, कांस्टेंट और डिमिनिशिंग रिटर्न, तीनों को एक्सप्लेन करा गया है। नेक्स्ट पेजेस पर इनको हम डिटेल में कवर करेंगे और इनको ग्राफिकली भी शो करेंगे इनके शेड्यूल के साथ। इसके बाद डायग्राम की एक्सप्लेनेशन भी आप दे सकते हैं। उसके बाद आप कांस्टेंट रिटर्न को कवर अप करके चलेंगे इसके अंदर। कांस्टेंट रिटर्न को भी आपको एक शेड्यूल के साथ और एक कर्व के या डायग्राम के साथ एक्सप्लेन करना होगा ताकि आपके काम की इफ़ेक्टिवनेस को बढ़ाया जा सके। इसलिए आप इसको आराम से बहुत ईजिली तरीके से एक्सप्लेन करेंगे। फिर हम लोग डिमिनिशिंग रिटर्न को एक्सप्लेन करेंगे इसके अंदर, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। इसका डायग्राम भी आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा। और फाइनली आप इसके रीजंस लिख सकते हैं। इनके रीजंस को लिखने के बाद आप इस फाइल को चाहें तो यहीं से आप कंक्लूजन और बिब्लियोग्राफी की तरफ लेके जा सकते हैं। कंक्लूजन आपका फाइल से रिलेटेड होना चाहिए, आप इसको आराम से नोट डाउन भी करना चाहें तो कर सकते हैं। और फाइनली आपके स्टूडेंट रिमार्क है। ऐसे ही और अमेजिंग कंटेंट के लिए दोस्तों सब्सक्राइब करिए आपका अपना YouTube channel one to one classes जल्दी से।